नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल firstinvestment पे एंड मैं हूं आपका मेंटोर shivansh bhasin। सो जैसा कि मैंने आप लोगों को वादा करा था कि मैं Groww app की पूरी सीरीज आप लोगों के सामने प्रेजेंट करूंगा, वन टू वन सारे स्टेप्स आपको क्लियर करूंगा कि Groww app के अंदर आप सारी की सारी फैसिलिटीज को ले सकते हैं। सो, सबसे पहले वीडियो मैं ऑलरेडी पोस्ट कर चुका हूं जिसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि किस तरीके से आप Groww app में अपना अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि Groww app अगर आप लोगों ने अकाउंट ओपन करवा लिया है तो आप लोग बाय या सेल, Intraday या डिलीवरी दोनों बेसिस पे किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, चाहे अगर आप Intraday करना चाहें चाहे आप लोग डिलीवरी बेसिस पे करना चाहें। इसके बाद और भी नई सीरीज आने वाली है, इस सीरीज के अंदर बहुत सारे वीडियोस हैं, सो प्लीज तैयार रहिएगा और आप लोगों को ब्लॉकबस्टर वीडियोस मिलने वाली है। So don't worry, stay tuned with us and आप लोगों को बहुत सारा फायदा मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, आते हैं अपने Groww app के अंदर एंड उस पर देखते हैं कि आप किस तरीके से बहुत इजी वे के अंदर बाय या सेल कर सकते हैं और अपने स्टॉक्स को फिल्टर और सॉर्ट भी कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग के थ्रू। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
सो, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, हम लोग Groww app के इंटरफेस पे आ चुके हैं। सो, जब भी आप Groww app को ओपन करेंगे आपको थ्री ऑप्शंस विजिबल होंगे, that is the first stocks, second is mutual funds and last is gold. So आज इस वीडियो में हम लोग स्टॉक्स के ऊपर बात करने वाले हैं कि कैसे Intraday पे हम लोग बाय या सेल कर सकते हैं, डिलीवरी पे भी हम लोग कैसे स्टॉक्स को होल्ड करके चल सकते हैं। ठीक है, सो यहाँ पर अब आप देख सकते हैं कि जब भी आप इस इंटरफेस के अंदर आएंगे आपको Groww app में एक सेटिस्फैक्शन चीज़ क्या सबसे इंपॉर्टेंट मिलेगी, जो कि है सिंगल स्क्रोल। सिंगल स्क्रोल के अंदर आपको सारी की सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइडेड हो जाती हैं और यहाँ पर यही इसका सबसे बड़ा बेनिफिट है जो मुझे लगता है, जो कि बहुत इजी है इस Groww app को यूज़ करना। ठीक है, सो अगर हम ऊपर से बात करते हैं तो आप देख सकते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल आपको मार्केट इंडाइसिस दिखेगा जिसपे आपके लिए Nifty, Sensex, bank Nifty add होते हैं। आप थोड़ा सा नीचे आएंगे आप देख सकते हैं आपको स्टॉक्स इन न्यूज़ प्रोवाइड होगा, जहां पर कोई भी मार्केट पे न्यूज़ आती है, कोई भी स्टॉक्स पे, तो आप उस पर्टिकुलर स्टॉक को ट्रेड कर सकते हैं उस पर्टिकुलर न्यूज़ पे, चाहे वो बैड न्यूज़ हो चाहे वो पॉजिटिव न्यूज़ हो। थोड़ा सा और नीचे आएंगे तो आपको top gainers and top losers भी प्रोवाइड हो जाएंगे। आप देखते होंगे कि आपको एनएसई की वेबसाइट पे या मनी कंट्रोल पे जाना पड़ता है जब आपको टॉप गेनर्स या लूजर्स देखने पड़ते हैं, और तब आप वहां से डिसीजन लेके अपने ट्रेडिंग टर्मिनल पे ट्रेड पुट करते हैं। बट यहाँ पर आपको इजीली वे में सब कुछ प्रोवाइडेड है और आप यहाँ पर ओपन करके आराम से ट्रेड को फाइंड कर सकते हैं। सो फॉर एग्जांपल अगर मुझे टॉप गेनर्स पे ग्रासिम इंडिया अच्छा लग रहा है, सो मैं ग्रासिम इंडिया को क्लिक करूंगा एंड उसका पूरा का पूरा इंटरफेस, उसका सारा डाटा मुझे यहाँ पर शो करना स्टार्ट कर जाएगा।
अब आप देख सकते हैं कि फर्स्ट ऑफ ऑल आपको यहाँ पर चार्ट शो करेगा। चार्ट दो तरीके के यहाँ पर पुट हैं, एक तो लाइन चार्ट और आप एक कैंडल स्टिक चार्ट्स को भी देख सकते हैं एंड उसके बेसिस पे अपना डिसीजन ले सकते हैं। ठीक है, आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस दिख जाएगी कि आज की परफॉर्मेंस क्या थी and 52 week low and 52 week high क्या था। ठीक है, तो उसके बेसिस पे आप डिसीजन ले सकते हैं। आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आपको देख सकते हैं लाइव मार्केट एक्टिविटी भी प्रोवाइड हो जाएगी, कितने बायर्स और सेलर्स एक्टिव हैं इस पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर, तो ये भी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर प्रोवाइडेड हो जाएगी। थोड़ा सा आप नीचे आएंगे तो आप कंपनी के ब्रांड्स देख सकते हैं कि कंपनी कौन से कौन से ब्रांड्स पे डील करती है। आप एक सिंगल स्क्रॉल के अंदर टेक्निकल और फंडामेंटल दोनों को फाइंड कर सकते हैं, तो ये एक Groww app में बहुत अच्छी चीज़ है। आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आप फंडामेंटल्स की तरफ आ रहे हैं, जिस पे आपको market cap, PE ratio, return on equity, industry का PE ratio and various other things भी प्रोवाइडेड हो जाती है। अगर आपको देखना है कि इस कंपनी का डायरेक्टर क्या है, अबाउट द कंपनी, तो आपको यहाँ पर सब विजिबल है। थोड़ा सा आप नीचे आएंगे तो आप कंपनी के फाइनेंशियल्स को स्टडी कर सकते हैं थ्रू चार्ट्स और आपको डिटेल्स भी पूरी प्रोवाइडेड हो जाती है। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पीएनएल अगर आप देखना चाहें, बैलेंस शीट देखना चाहें, कैश फ्लो देखना चाहें, तो आपको सारी चीज़ें ऑलरेडी प्रोवाइडेड होती हैं थ्रू चार्ट्स कि आप ईजी वे में उसे अंडरस्टैंड कर पाएँ। थोड़ा सा आप नीचे आएंगे तो आप शेयर होल्डिंग पैटर्न्स को देख सकते हैं कि promoters, public and foreign investors ने कितनी शेयर होल्डिंग लगा रखी है एंड उनके पास कितनी क्वांटिटीज इनके पास है, स्टेक है। आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आप इनके पीयर्स को भी देख सकते हैं कि इस ग्रासिम इंडस्ट्री का सिमिलर सेक्टर का सिमिलर कौन सा स्टॉक है। तो यहाँ पर आपको सारी डिटेल्स प्रोवाइड हो जाती हैं, आप उस पर भी क्लिक करके सेम एनालिसिस कर सकते हैं। सो फॉर एग्जांपल अभी मुझे लगता है कि एसआरएफ थोड़ा सा नीचे है एंड ग्रासिम अच्छा कर रहा है तो शायद एसआरएफ भी अच्छा कर सकता है, तो मैं चाहता हूँ कि मैं इसे Intraday में बाय करूँ। सो आपको यहाँ पर टू ऑप्शंस दिख रहे होंगे, सेल एंड बाय का। सो आप बाय पे क्लिक करेंगे, जैसे ही आप बाय पे क्लिक करेंगे इस तरीके का इंटरफेस आपको शो कर जाएगा। आप देख सकते हैं आपको लेफ्ट साइड में टॉप पे आपको टाइप दिख रहा होगा, तो टाइप पे आपको ऑप्शन दिख रहा है डिलीवरी का, बट अगर आप डिलीवरी को क्लिक करेंगे तो आप सीधा Intraday पे शिफ्ट हो जाएंगे बिकॉज हम लोगों को Intraday करना है। Intraday करने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं कि आपके पास लिखा है कि आपको क्वांटिटी पुट करनी है। फॉर एग्जाम्पल मैं सिर्फ 10 क्वांटिटीज़ पे ट्रेड करना चाहता हूँ, ठीक है, बट मुझे लगता है अभी स्टॉक थोड़ा सा वीक है तो मैं 10 क्वांटिटीज़ नहीं, मैं 1 क्वांटिटी पे ही ट्रेड करना पसंद करूँगा। सो मैं क्या करूँगा, मैंने 1 क्वांटिटी डालूंगा, प्राइस ऑलरेडी यहाँ पर पुट है, मार्केट प्राइस जो करंट प्राइस चल रहा होगा मैं उसी पे बाय कर सकता हूँ, या फिर मैं लिमिट ऑर्डर लगा सकता हूँ। मैं सीधा मार्केट को क्लिक करूँगा, मेरा लिमिट ऑर्डर लग जाएगा एंड जो प्राइस मुझे सेटिस्फाई करता है मैं उस प्राइस पे उसे ट्रेड कर सकता हूँ।
ओके, बट मैं चाहता हूँ कि मैं मार्केट प्राइस पे ही ट्रेड करूँ एंड मैं बाय का बटन क्लिक कर दूंगा। जैसे ही मैं बाय का बटन क्लिक करूंगा, आप यहाँ देख सकते हैं कि मैंने एस आर एफ की वन क्वांटिटी बाय कर ली है Intraday के अंदर एंड वो बाय सक्सेसफुल हो चुका है। सो मैं उसे डन कर देता हूँ। मैं जैसे ही डन करूँगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास दो ऑप्शंस हैं, that is the intraday positions का और होल्डिंग्स का। तो Intraday पोजीशन में अभी मुझे वन रुपीज़ का प्रॉफिट हो रहा है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, ठीक है। एंड अगर मैं होल्डिंग्स पे आपको कुछ बाय करके दिखाता हूँ, सो फॉर एग्जांपल हम दोबारा अपनी एनालिसिस की तरफ चलते हैं एंड हम थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो मैं देख रहा हूँ कि टॉप गेनर्स पे मुझे S B I life insurance बहुत अच्छा लग रहा है, आज वो सिक्स परसेंट भी बढ़ा हुआ है। सो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं S B I life insurance को क्लिक करूँगा एंड मैं बाय पे क्लिक करूँगा क्योंकि मैंने सारी परफॉर्मेंस रीड करी हुई है, मुझे अच्छा लगता है सेटअप। मैं बाय पे क्लिक करूँगा, बट मैं डिलीवरी में लेकर जाना चाहता हूँ because insurance sector के अंदर I think ये अच्छा मोटिव है, ठीक है। तो डिलीवरी पे मैंने फॉर एग्जांपल यहाँ पर टू स्टॉक्स डाल दिए कि मैं टू स्टॉक्स बाय करना चाहता हूँ। सो उसके बाद मैं क्या करूँगा, मैं सीधा बाय पे क्लिक कर दूंगा। मैं जैसे ही बाय पे क्लिक करूँगा मेरा ऑर्डर प्लेस हो जाएगा। आप टाइप पे देख सकते हैं कि डिलीवरी पे आपका बाय हो चुका है। मैं जैसे ही डन को क्लिक करूँगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि होल्डिंग्स पे मेरा एस आर एफ शो कर रहा है, सॉरी होल्डिंग्स पे मेरा S B I life show कर रहा है एंड Intraday पोजीशंस पे मेरा एस आर एफ शो कर रहा है। सो यहाँ पर इस तरीके से आप लोग बाय या सेल कर सकते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर आज इस वीडियो में हम लोगों ने क्या बात करी कि आप स्टॉक्स को फाइंड कर सकते हैं एक सिंगल स्क्रॉल के अंदर, उस पर एनालिसिस कर सकते हैं सिंपली उस स्टॉक को क्लिक करके, एंड उसके बाद अगर आपको स्टॉक पसंद आता है तो आप उस पर बाय या सेल कर सकते हैं Intraday पे। बट अगर आप लोग पोजिशनल ट्रेडर हैं तो you can buy with delivery. So चलिए, I hope आप लोगों को मैंने बहुत अच्छे से समझा दिया होगा, बहुत ईजी था इसलिए आप लोगों को अच्छे से समझ में आ भी गया होगा। So let's move to our next series. इस सीरीज की नेक्स्ट वीडियो की तरफ हम लोग बढ़ेंगे, जो वीडियो मैं बहुत जल्दी लेकर आने वाला हूं, जिसमें मैं म्यूचुअल फंड्स को कैसे बाय करते हैं वो बताऊंगा, आईपीओ में कैसे इन्वेस्ट करते हैं वो बताऊंगा, इसके जो चार्जेस होते हैं कौन से कौन से चार्जेस लगते हैं वो भी आप लोगों को बताया जाएगा। तो इस सीरीज़ को पूरा ध्यान से देखेगा। एक वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं कि Groww app में आपको अकाउंट कैसे ओपन करवाना है। सो अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन पे आपको उसका लिंक मिल जाएगा, आप जाके देख सकते हैं एंड उसके बाद इस वीडियो को कंटिन्यू कर सकते हैं। तो चलिए मैं मिलता हूं आप लोगों से अगली वीडियो की इस Groww app की सीरीज़ पे, एंड तब तक के लिए बाय बाय।